हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? Welcome back to our channel. My name is Priya और आज हम स्टार्ट करेंगे quantitative analysis of organic compound. अभी तक हमने प्योरिफिकेशन और क्वालिटेटिव एनालिसिस के बारे में स्टडी करा, जिसमें हमने ये देखा कि हम सबसे पहले इम्प्योर कंपाउंड से प्योर कंपाउंड कैसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, और फिर हमने ये देखा कि जो कंपाउंड हमने एक्सट्रैक्ट करा है उसमें हम अलग-अलग एलिमेंट्स को आइडेंटिफाई किस तरीके से कर सकते हैं। अब हमें फाइंड आउट करना है कि जो एलिमेंट्स हमने आइडेंटिफाई करे हैं वो कितनी अमाउंट में उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में प्रेजेंट है। जैसे आपने कार्बन फाइंड आउट करा था, फॉस्फोरस फाइंड आउट करा था, सल्फर फाइंड आउट करा था, हेलोजन्स फाइंड आउट करे थे, ये सारे के सारे जो एलिमेंट्स आपने डिटेक्ट करे थे किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर, अब आपको ये बताना है कि ये कितनी अमाउंट में प्रेजेंट है, कितनी परसेंट हमारे पास नाइट्रोजन है इस कंपाउंड में, कितना परसेंट सल्फर प्रेजेंट है, कितना परसेंट हेलोजन प्रेजेंट है। So let's start with carbon and hydrogen. हमने डिटेक्शन भी कार्बन हाइड्रोजन से स्टार्ट करी थी और इसकी अमाउंट भी हम कार्बन हाइड्रोजन से ही स्टार्ट करेंगे। सो, जब हम कार्बन और हाइड्रोजन एलिमेंट्स को क्वांटिफाई कर रहे हो, क्वांटिफाई करने का मतलब है कि हमें ये बताना हो कि उसकी कितनी क्वांटिटी प्रेजेंट है। तो यहाँ पर हम अपनी जो हमने क्वालिटेटिव एनालिसिस यूज कर रहे थे ना कि हम कैसे डिटेक्ट करते हैं एलिमेंट्स को, वो हमें यहाँ पर यूज करना है। जैसे अगर हम कार्बन और हाइड्रोजन को देखें तो अभी फिलहाल हमारे पास जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसका वेट हम W कंसिडर कर रहे हैं। इस पूरे लेक्चर में हम ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेट W कंसिडर करेंगे। सो, यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले ऑर्गेनिक कंपाउंड को हमें कॉपर ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाना है। जैसे ही आप कॉपर ऑक्साइड के साथ इस ऑर्गेनिक कंपाउंड की रिएक्शन देखोगे तो यहाँ पर जो कार्बन और हाइड्रोजन प्रेजेंट है इस ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर वो CO2 और वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये जो CO2 और वाटर है ये इस तरीके का एपरेटस होता है आपके पास, यहाँ आपकी रिएक्शन परफॉर्म कर रही होते हो आप। जैसे ये CO2 और वाटर फॉर्म होता है ये आगे मूव करते हैं अपने इन दो चैम्बर्स के अंदर। सबसे पहले हमारे पास एक एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड का चैम्बर। एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड का काम होता है वाटर को एब्जॉर्ब करना, यानी यहाँ पर क्या होगा आपका वाटर एब्जॉर्ब होगा, एब्जॉर्ब्स वाटर। यानी इस चैम्बर के अंदर तो जैसे ही आप ये CO2 और वाटर पास करोगे इसमें से जो वाटर मॉलिक्यूल है वो एब्जॉर्ब हो जाएगा और CO2 आपका नेक्स्ट चैम्बर के लिए मूव करेगा। अब नेक्स्ट चैम्बर में आपके पास है एक्वस KOH। एक्वस KOH का वर्क होता है CO2 को एब्जॉर्ब करना, एब्जॉर्ब CO2। और यहाँ पर जैसे ही आप फर्दर आगे मूव करोगे आपके पास CO2 भी हट जाएगी। अब आपके पास सिर्फ एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन प्रेजेंट है, जो भी आपकी रिएक्शन में अगर रिलीज हुई होगी तो वो यहाँ से रिलीज आउट हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले तो हमें ये CO2 और वाटर में कन्वर्ट करना है, फिर हम इसे कैल्शियम क्लोराइड में से पास करेंगे जो वाटर को एब्जॉर्ब करेगा, और फिर एक्वस KOH solution से पास करेंगे जो CO2 को एब्जॉर्ब करेगा। अब कई बार क्या होता है, आपको क्वेश्चन दे दिया जाता है कि अगर हम इन चैम्बर्स को रिवर्स कर दें तो क्या होगा कि एक्वस KOH की जगह हम एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड का चैम्बर प्लेस करें और एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड की जगह हम एक्वस KOH का चैम्बर प्लेस करें।
तो अगर आपने यहाँ पर एक्वस KOH का चैम्बर प्लेस कर दिया तो एक्वस KOH के पास टेंडेंसी होती है सिर्फ CO2 को एब्जॉर्ब करने की नहीं, वाटर को भी एब्जॉर्ब करने की। तो आपका CO2 और वाटर दोनों के दोनों यहीं एब्जॉर्ब हो जाएंगे, कैल्शियम क्लोराइड के पास जाने के लिए कुछ बचेगा ही नहीं। तो कैल्शियम क्लोराइड हम यूज़ क्यों कर रहे हैं और ये हम एक्सचेंज कर नहीं सकते। अब क्यों एक्सचेंज नहीं कर सकते वो अभी आपको समझ आएगा, क्योंकि जब भी हम यहाँ पर इसकी Quantitative Analysis करेंगे तो उसके लिए हमें ये दोनों के अलग-अलग होने की रिक्वायरमेंट है, यानी कि हमें दोनों तरफ अलग-अलग वाटर और CO2 की एब्जॉर्प्शन को स्टडी करना है। अब वो हम स्टडी कैसे करेंगे, क्योंकि देखो सबसे पहले आप जो यहाँ पर कैल्शियम क्लोराइड और एक्वस KOH use कर रहे हो इनका इनिशियल वेट फाइंड आउट कर लेना, क्योंकि जब आप बाद में इनका वेट फाइंड आउट करोगे तो उसके अंदर आपका कैल्शियम क्लोराइड में तो वाटर एब्जॉर्ब हुआ मिलेगा और एक्वस KOH के अंदर आपका CO2 absorb हुआ मिलेगा। तो यहाँ से आपके पास एक्स्ट्रा वेट आएगा और वो एक्स्ट्रा वेट वाटर और CO2 की वजह से आ रहा है। तो हम यहाँ पर gain in weight calcium chloride के केस में और gain in weight in case of KOH दोनों के केस में फाइंड आउट करेंगे तो हमारे पास वाटर और CO2 का वेट आ जाएगा कि कितना अमाउंट ऑफ CO2 और वाटर रिलीज हुआ था इस ऑर्गेनिक कंपाउंड में से। देखो हम परसेंटेज कैसे फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले हमने देखा कि gain in weight of calcium chloride और gain in weight, weight of aqueous KOH हम फाइंड आउट करेंगे, जो हमारे पास वाटर और CO2 का वेट ही आएगा। हमने लेट कर लिया कि कैल्शियम क्लोराइड का वेट एक्स ग्राम्स आ रहा था गेन इन वेट, और KOH के केस में हमारे पास वाई ग्राम्स आ रहा था। तो यहाँ पर क्या होगा, अब आपके पास इन दोनों वेट्स को यूज करके आप हाइड्रोजन और कार्बन की परसेंटेज ऑर्गेनिक कंपाउंड में फाइंड आउट करोगे। अब वो आप कैसे फाइंड आउट करोगे, सबसे पहले तो आपको पता है कि जो आपका वाटर मॉलिक्यूल है उस वाटर मॉलिक्यूल के अंदर दो हाइड्रोजन एटम्स प्रेजेंट है और एक हाइड्रोजन एटम का वेट है वन ग्राम्स, तो दो हाइड्रोजन एटम्स का वेट कितना होगा, टू ग्राम्स, और वाटर मॉलिक्यूल का वेट है आपके पास 18 ग्राम्स। तो इसका मतलब है कि 18 ग्राम ऑफ वाटर मॉलिक्यूल के अंदर आपके पास 2 ग्राम्स ऑफ हाइड्रोजन है। ये वाटर मॉलिक्यूल और ये हाइड्रोजन है। तो यहाँ पर अगर आपको x gram of water molecule given होगा तो आपके पास कितना अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन होगा उस टाइम पर, टू बाई एटीन इंटू एक्स। तो यहाँ पर आपने वही फाइंड आउट करा है, weight of hydrogen in x grams of water. अब इस वेट को यूज करके आप परसेंटेज फाइंड आउट कर सकते हो। कैसे फाइंड आउट करोगे, percentage of hydrogen in organic compound, weight of hydrogen by weight of organic compound. हम परसेंटेज ऐसे ही तो निकालते हैं, जो भी हमारे पास टोटल आता है उसको डिवाइड करते हैं हम टोटल नंबर्स जो हमारा, जैसे आप मार्क्स की परसेंटेज फाइंड आउट करते हो अपने, तो कैसे फाइंड आउट करते हो कि जो आपका स्कोर आता है divided by total maximum marks into hundred. तो यहाँ पर भी वही है, वेट ऑफ हाइड्रोजन जो आपने फाइंड आउट करा है divided by total weight of organic compound into hundred. अब वेट ऑफ हाइड्रोजन तो आपने ये फाइंड आउट करा है, ऑर्गेनिक कंपाउंड का हमने डब्ल्यू कंसिडर करा था इंटू हंड्रेड। यहाँ से आपके पास परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन आ जाएगा ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर। अब इसी तरीके से हम कार्बन फाइंड आउट करेंगे। जब हम कार्बन फाइंड आउट करेंगे तो CO2 हम कंसिडर करेंगे। CO2 का मॉलिक्यूलर वेट होता है 44 ग्राम्स।
44 ग्राम्स ऑफ CO2 के अंदर अगर आप देखोगे तो सिर्फ 12 ग्राम ऑफ कार्बन प्रेजेंट है, क्योंकि सिर्फ एक एटम ही तो है कार्बन का। और यहाँ पर आपके पास है y ग्राम्स ऑफ CO2, यहाँ पर अभी आपने देखा। और y ग्राम्स के लिए आप कैसे फाइंड आउट करोगे, 12 बाय 44 इंटू वाई, यहाँ पर आपने वही फाइंड आउट करा है, बस इसे आपको यूज करना है परसेंटेज फाइंड आउट करने में, सिमिलर तरीके से जैसे आपने हाइड्रोजन फाइंड आउट करी थी। तो यहाँ पर आप percentage of carbon find out कर लोगे 12 by 44 into Y, which is weight of carbon, divided by total weight of organic compound that is 12, that is W into 100। So इस तरीके से आप किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर हाइड्रोजन और कार्बन की परसेंटेज फाइंड आउट कर सकते हो। अब ये तो हो गए हमारे दो इनिशियल एलिमेंट्स कार्बन और हाइड्रोजन जो हमारे पास ऑर्गेनिक कंपाउंड में मस्ट है। उनकी हमें क्वांटिफिकेशन भी आ गई और Quantitative Analysis भी आ चुका, पिछले लेक्चर में हम देख चुके हैं। Now let's move on towards the nitrogen. अब नाइट्रोजन के केस में क्या होता है, देखो नाइट्रोजन के केस में हमारे पास इसको हम दो मेथड से नाइट्रोजन को एस्टिमेट कर सकते हैं, क्वांटिफाई कर सकते हैं, dumas method and kjeldahl's method. So let's begin with dumas method. Dumas method के केस में आपको क्या पता होना चाहिए कि जितना भी आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड होगा और उसमें नाइट्रोजन है, वो नाइट्रोजन पूरा का पूरा आपका नाइट्रो एन टू यानी नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट हो जाना चाहिए। All the nitrogen in compound must be converted to nitrogen gas. अब ये कन्वर्जन कैसे होगी? फिर से आप अपने ऑर्गेनिक कंपाउंड को कॉपर ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाओगे, तो अब यहाँ पर जब आप रिएक्शन करवाओगे तो ऑर्गेनिक कंपाउंड में तो कार्बन और हाइड्रोजन भी प्रेजेंट है, तो आपके पास CO2 और वाटर तो रिलीज होगा ही, प्लस साथ में नाइट्रोजन भी रिलीज होगा, लेकिन कुछ ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन भी आएंगे और कुछ कॉपर भी रिलीज होगा। अब ये जो ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन है इन्हें तो आप एस्टिमेट नहीं कर सकते dumas method से, क्योंकि dumas method की जो रिक्वायरमेंट है वो है नाइट्रोजन की प्रेजेंस। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, रिड्यूस्ड कॉपर के साथ इसे रिएक्ट करवाओगे, जो आपका फर्दर ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन को नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट कर देगा और CuO में आपके पास वापस से कॉपर ऑक्साइड आएगा। अब ये वाला सेटअप आपका इस तरीके से एग्जिस्ट करता है। यहाँ पर क्या होता है, आपकी जो ये ट्यूब है, यहाँ तो ऑर्गेनिक कंपाउंड को आप कॉपर ऑक्साइड के साथ हीट करते हो और यहाँ पर आप यूज करते हो रिड्यूस्ड कॉपर, जो फर्दर ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन को नाइट्रोजन में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ से आपके पास इधर नाइट्रोजन गैस मूव करती है। अब नाइट्रोजन गैस इस चैम्बर के अंदर आती है, जिस चैम्बर में आपके पास है एक्वस KOH, और अभी हम देख रहे थे कि एक्वस KOH क्या एब्जॉर्ब करता है, एब्जॉर्ब्स CO2 and water. यानी यहाँ पर हमारे पास तीन गैसेस रिलीज हुई थी, CO2, water and nitrogen, जिसमें से CO2 और वाटर तो इसने एब्जॉर्ब कर लिया। अब नाइट्रोजन का क्या होगा, नाइट्रोजन ऑब्वियसली गैस है, तो गैस क्या करती है, ऊपर की तरफ मूव करती है, यानी यहाँ से आपके पास नाइट्रोजन गैस रिलीज होगी। अब नाइट्रोजन गैस क्या करेगी, ऐसे ऊपर की तरफ मूव करेगी और मूव करते करते वो क्या करेगी, इस जो ये एक्वस KOH का लेवल है ना यहाँ पर, इस लेवल को डिक्रीज करेगी, क्योंकि ये ऊपर से प्रेशर लगाएगी इसके ऊपर।
इसका क्या मतलब है कि यहाँ से आपका जब नाइट्रोजन रिलीज होगी तो नाइट्रोजन यहाँ पर इस एयर स्पेस में प्रेजेंट होगी और ये नाइट्रोजन यहाँ से इस एक्वस KOH की लेयर के ऊपर प्रेशर अप्लाई कर रही है। तो यहाँ पर आपको यहाँ नाइट्रोजन का प्रेशर फाइंड आउट करना पड़ेगा। अब जब ये यहाँ पर जा रहा है तो ऑलरेडी यहाँ पर कुछ अमाउंट ऑफ प्रेशर तो प्रेजेंट होगा ना, कुछ तो स्पेस थी यहाँ पर, तो वो प्रेशर लेट से हमने P कंसिडर कर लिया और हमें फाइंड आउट करना है नाइट्रोजन गैस का प्रेशर जो यहाँ पे ये एग्जर्ट कर रही है, उसको हम कंसिडर कर रहे हैं P1 pressure. So P1 pressure आप कैसे फाइंड आउट करोगे? P1 pressure find out करोगे आप P माइनस एक्वस टेंशन। अब आप सब सोच रहे होगे कि ठीक है मैम, ये P तो समझ आ रहा है कि ऑलरेडी जो प्रेशर प्रेजेंट था उसे तो हम रिमूव करेंगे ही, लेकिन ये एक्वस टेंशन क्या है? जब भी आपके पास वर्ड एक्वस टेंशन आए तो उसका मतलब है कि जो आपके वाटर वेपर्स प्रेजेंट है गैस के अंदर उनका पार्शियल प्रेशर। अब आप सब सोच रहे हो कि वाटर वेपर्स प्रेजेंट है गैस में, मतलब कई बार क्या होता है आपकी जो गैस होती है वो ह्यूमिड ह्यूमिड सी होती है ना, तो उसका मतलब है कि आपकी गैस में मॉइस्चर प्रेजेंट है और गैस में मॉइस्चर प्रेजेंट होने की वजह से आपको प्रेशर में से एक्वस टेंशन रिमूव करना पड़ता है, which is the partial pressure of water vapours present in the moist gas. यानी जब आप एक्वस टेंशन को डिफाइन करोगे तो एक्वस टेंशन होता है आपके पास partial pressure of water vapour in moist gas. तो यहाँ पर आप नाइट्रोजन का प्रेशर कैसे फाइंड आउट करोगे? P माइनस एक्वस टेंशन। तो यहाँ से आपके पास क्या आएगा, नाइट्रोजन का प्रेशर आ जाएगा और इस सिस्टम का टेम्परेचर आपको ऑलरेडी गिवन होगा, लेट से T1 टेम्परेचर आपको गिवन है, तो आपके पास P1 है, T1 है और आपको यहाँ से वॉल्यूम भी पता लग जाएगी, क्योंकि जब आप यहाँ पर इसके अंदर देखोगे तो यहाँ आपको अमाउंट ऑफ चेंज भी तो दिखेगा ना, और जो चेंज दिखेगा वही नाइट्रोजन की वॉल्यूम है, यानी यहाँ से आप V1 वॉल्यूम भी फाइंड आउट कर सकते हो। तो आपने P1, T1 और V1 तीनों आपको स्टेट्स पता है, बस इन्हें यूज करके आप तो कुछ भी निकाल सकते हो, क्योंकि हमारे पास तो इक्वेशन है ना PV is equals to nRT, जिस इक्वेशन को यूज करके हम फर्दर कुछ भी फाइंड आउट कर सकते हैं। कुछ भी का मतलब है कि नंबर ऑफ मोल्स आप फाइंड आउट कर सकते हो और उसी से तो आपके पास वेट आएगा नाइट्रोजन का। सो, यहाँ पर आप इस इक्वेशन को यूज करोगे जिसमें आपके पास प्रेशर होगा P1, वॉल्यूम होगी V1, मोल्स की केस के लिए आप वेट बाय 28 यूज करो क्योंकि आपको weight of nitrogen find out करना है। नाइट्रोजन का मॉलिक्यूलर वेट होता है 28 into R gas constant into temperature T1। जब आप इस इक्वेशन को यूज करोगे तो आपके पास वेट ऑफ नाइट्रोजन आएगा, जिसको आप फर्दर यूज करके percentage of nitrogen find out कर सकते हो। और परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन कैसे फाइंड आउट करोगे, जैसे अभी तक हम फाइंड आउट करते आ रहे थे, परसेंटेज ऑफ कार्बन और hydrogen, weight of nitrogen divided by molecular weight of organic compound, that is organic compound का वेट W into 100। तो ये आ जाएगा आपके पास percentage of nitrogen present in organic compound.
सो, इस तरीके से आप किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर नाइट्रोजन की प्रेजेंस एक्सप्लेन कर सकते हो, कितना अमाउंट प्रेजेंट है। This was your dumas method. Now let's move on to kjeldahl's method. Kjeldahl's method के केस में क्या होता है, dumas method में तो आपको सारा का सारा ऑर्गेनिक कंपाउंड जो नाइट्रोजन उसमें एग्जिस्ट कर रहा है उसको नाइट्रोजन में इनटू गैस में कन्वर्ट करना था, लेकिन यहाँ पर जो आपके पास नाइट्रोजन प्रेजेंट है कंपाउंड के अंदर उसे अमोनिया में कन्वर्ट करना है। अब अमोनिया में किस तरीके से कन्वर्ट होगा, सबसे पहले तो आपको एक जेल्डाल मिक्सचर प्रिपेयर करना है। किसमें प्रिपेयर करोगे आप ये, जेल्डाल फ्लास्क के अंदर, जिसमें आप क्या-क्या कंसिडर करोगे, K two S O four, C U S O four, organic compound and H two S O four which is concentrated in nature. इसको आप हीट करोगे इस मिक्सचर को। जब आप इस मिक्सचर को हीट करोगे तो आपके पास यहाँ पर ऑर्गेनिक कंपाउंड और एच टू एस ओ फोर के बीच में रिएक्शन होगी और उस रिएक्शन से आपके पास अमोनियम सल्फेट की फॉर्मेशन होगी। अब इस अमोनियम सल्फेट को आपको फर्दर यूज करना है नाइट्रोजन की एस्टिमेशन के लिए। अब आप सोच रहे होगे कि रिएक्शन तो हमें एच टू एस ओ फोर के साथ करनी है, तो के टू एस ओ फोर और सी यू एस ओ फोर का क्या काम है। के टू एस ओ फोर यूज करा जाता है आपके एच टू एस ओ फोर का बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज करने के लिए, क्योंकि H two S O four already बहुत वार्म होता है, बहुत उसकी वो एक्सोथर्मिक रिएक्शंस होती हैं, वो जल्दी जल्दी अपनी रिएक्शंस परफॉर्म करके टेम्परेचर बहुत जल्दी बढ़ा देता है सिस्टम का। तो उस चीज़ को रिड्यूस करने के लिए कि जल्दी जल्दी टेम्परेचर राइज ना हो, या फिर अगर टेम्परेचर राइज हो रहा है तो बॉइलिंग पॉइंट उसका ज़्यादा हो जाए, जिस वजह से जो वाटर जो एच टू एस ओ फोर और ऑर्गेनिक कंपाउंड की रिएक्शन है वो ईजिली परफॉर्म हो सके। और कॉपर सल्फेट हम यूज़ करते हैं फ्रॉथिंग को अवॉइड करने के लिए। फ्रॉथिंग को अवॉइड करने का मतलब होता है जैसे कई बार आप रिएक्शंस लगाते हो लैब में, तो उन रिएक्शंस में आपके पास वो बबल्स आने लग जाते हैं ऊपर की तरफ, जो रिएक्शन को प्रॉपरली परफॉर्म नहीं होने देते, क्योंकि बबल्स के थ्रू वो रिएक्शन जो मिक्सचर होता है आपका वो बाहर आ जाता है। तो उस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए यहाँ पर यूज़ करा गया है कॉपर सल्फेट। तो के टू एस ओ फोर और कॉपर सल्फेट का जो यूज़ है वो सिर्फ और सिर्फ रिएक्शन को कंप्लीट करवाने के लिए लिया गया है। आपको मेन रिएक्शन तो ऑर्गेनिक कंपाउंड और एच टू एस ओ फोर के बीच में ही ऑब्जर्व करनी है। यहाँ से आपको अमोनियम सल्फेट मिलेगा। अब इस जेल्डाल मिक्सचर को आप यूज़ करोगे अनदर फ्लास्क के अंदर, जहां पर आपने एन ए ओ एच कंसिडर करा है। सो, यहाँ पर हमारे पास जेल्डाल मिक्सचर के साथ जो एन ए ओ एच है इनकी रिएक्शन होती है और इनकी रिएक्शन से आपके पास एन ए टू एस ओ फोर और अमोनियम हाइड्रोक्साइड की फॉर्मेशन होती है, जो जब फर्दर हीट होते हैं तो अमोनिया और वाटर रिलीज होता है। तो यहाँ से आपकी अमोनिया गैस पास होती है। लेकिन ये जो रिएक्शन है ना, इस रिएक्शन के अंदर बहुत ज़्यादा रिएक्टिव कंपोनेंट्स आप यूज़ कर रहे हो। H two S O four, N A O H बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड और बेसिस है, तो काफ़ी ज़्यादा रिएक्टिव सी आपकी रिएक्शन हो रही होगी, जहाँ पर आपको थोड़ा सा संभल कर रिएक्शन को परफॉर्म कर रहा है। तो उसके लिए हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं जेल्डाल स्ट्रैप। अब जेल्डाल स्ट्रैप का यहाँ पर क्या यूज़ है, जब भी आपके पास ये रिएक्शन परफॉर्म हो रही होगी ना, तो सिर्फ अमोनिया गैस ही रिलीज नहीं हो रही होगी, वाटर जो आपके वेपर्स फॉर्म में है वो यहाँ पर इतने स्प्लैश आउट होंगे कि वो इस डिस्टिलेशन सिस्टम के अंदर जाने की कोशिश करेंगे। उसको प्रिवेंट करने के लिए यहाँ पर जेल्डाल्स ट्रैप यूज करा गया है। अब यहाँ पर वर्ड ट्रैप इसलिए यूज करा गया है क्योंकि ये जो वाटर वेपर्स है ना उनको ट्रैप कर लेता है, उनको आगे की तरफ मूव नहीं करने देता, क्योंकि जैसे ही वाटर वेपर स्प्लैश आउट होकर निकलेंगे वो इस पर टकराएंगे, जिससे वो टकराकर वापस नीचे आएंगे और अमोनिया गैस आपकी आगे की तरफ मूव कर पाएगी और फिर आगे वो कंडेंसर से पास होती हुई आपके फ्लास्क में कलेक्ट होगी। अब इस फ्लास्क के अंदर आपके पास H two S O four already present है, जो एच टू एस ओ फोर इस अमोनिया गैस को कलेक्ट करेगा। अब आप सब सोच रहे हो कि जो अमोनिया यहाँ पर आ रही थी, यहाँ तो लिक्विड फॉर्म में प्रेजेंट हो रही है अमोनिया, कंडेंस होकर आ रही है, तो यहाँ हमें एच टू एस ओ फोर की क्या रिक्वायरमेंट आ गई, क्योंकि हमें तो अमोनिया की प्रेजेंस ही तो स्टडी करनी थी, लेकिन उसको स्टडी करने के लिए हमें एच टू एस ओ फोर की रिक्वायरमेंट है। अब वो कैसे रिक्वायरमेंट है वो अभी हम देख रहे हैं। देखो इसमें क्या होता है, सबसे पहले आपको ग्राम इक्विवेलेंट्स फाइंड आउट करने हैं एच टू एस ओ फोर का जो आपने कंसिडर करा है इस फ्लास्क के अंदर जहां पर आपने अमोनिया को कलेक्ट करा है। यहाँ पर आपके पास जो एच टू एस ओ फोर आपने कलेक्ट कंसिडर करा हुआ है उसकी नॉर्मेलिटी एन वन है और वी वन वॉल्यूम आपने यहाँ इसकी कंसिडर करी है। बस इन नॉर्मेलिटी और वॉल्यूम को यूज़ करके आपको इसके ग्राम इक्विवेलेंट्स फाइंड आउट करने हैं। अब आप सब सोच रहे हो कि ग्राम इक्विवेलेंट्स क्या है। वैसे ही ग्राम इक्विवेलेंट्स, नॉर्मेलिटी, मोलैरिटी, ये सारे कंसेप्ट्स आप अपने चैप्टर वन मोल कंसेप्ट में स्टडी कर चुके हो, लेकिन फिर भी अगर आप ग्राम इक्विवेलेंट और नॉर्मेलिटी को एक शॉर्ट डिस्कशन में देखो तो नॉर्मेलिटी फाइंड आउट करने के लिए हम यूज़ करते हैं ग्राम इक्विवेलेंट्स अपॉन वॉल्यूम। अगर ये वॉल्यूम एम एल में है तो हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं। तो इस वजह से अगर हमें ग्राम इक्विवेलेंट फाइंड आउट करने हैं तो हम normality into volume divided by thousand use करते हैं। अब ग्राम इक्विवेलेंट्स क्या होते हैं? ग्राम इक्विवेलेंट्स होते हैं हमारे पास moles into N factor. N factor होती है आपके पास आपके कंपाउंड की वैलेंसी, या फिर एसिड और बेस में से कितने एच पॉजिटिव या ओ एच नेगेटिव रिलीज होते हैं उसे हम बोलते हैं एन फैक्टर। जैसे एच टू एस ओ फोर के केस में आपके पास दो हाइड्रोजन आयंस रिलीज हो सकते हैं, तो एच टू एस ओ फोर का एन फैक्टर होगा टू। तो यहाँ से सबसे पहले आप क्या करोगे, एच टू एस ओ फोर का ग्राम इक्विवेलेंट फाइंड आउट करोगे विच इज एक्स। अब यहाँ पर हम कैलकुलेशन कैसे करेंगे, सबसे पहले आप gram equivalents of H two S O four find out करोगे, फिर gram equivalents of N A O H titrate करने के लिए जो यूज हुआ है उसे फाइंड आउट करोगे। अब यहाँ टाइट्रेट करने का क्या मतलब है, देखो जब आप यहाँ पर अमोनिया को कलेक्ट करोगे इस फ्लास्क के अंदर तो अमोनिया क्या करेगा, बेसिक नेचर का है, इस एसिड को न्यूट्रलाइज करेगा, जिस वजह से क्या होगा, यहाँ पर कुछ ना कुछ एसिड की जो क्वांटिटी है वो डिक्रीज होगी, वो न्यूट्रलाइज हो जाएगी, तो आपके पास कुछ ना कुछ एक रेसिडुअल अमाउंट ऑफ एसिड बचेगा। उस रेसिडुअल अमाउंट ऑफ एसिड को फाइंड आउट करने के लिए हमें पता करना पड़ेगा कि जो इनिशियल था उसमें से कितना यूज हो गया।
तभी तो आप फाइंड आउट कर पाओगे कि कोई डायरेक्ट मेथड तो है नहीं जिससे आप रेजिडुअल अमाउंट ऑफ एसिड को फाइंड आउट कर सको। तो उसके लिए हम परफॉर्म करेंगे टाइट्रेशन। अब टाइट्रेशन हम यूज़ कर रहे हैं NaOH titration perform करने के लिए। अब NaOH जो हमने यहाँ कॉन्सेंट्रेशन कंसिडर करी है वही कॉन्सेंट्रेशन हम H2SO4 के लिए कंसिडर करेंगे। जब हम इसको NaOH के साथ टाइट्रेट करेंगे, टाइट्रेट करने का मतलब है जो आप एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करते हो ना टाइट्रेशन के, जिसमें ड्रॉप बाय ड्रॉप आप टाइट्रेशन परफॉर्म करते हो, वही टाइट्रेशन करनी है।
यहाँ हम एसिड बेस टाइट्रेशन कर रहे हैं। अब एसिड बेस टाइट्रेशन में क्या होता है, एक हमारे पास ब्यूरेट होती है और एक नीचे फ्लास्क होता है। ब्यूरेट में हम बेस कंसिडर करते हैं और फ्लास्क में हम एसिड लेते हैं। अब टाइट्रेशन कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ एंड पॉइंट के लिए हमें रिजल्ट भी चाहिए, तो उसके लिए इंडिकेटर चाहिए। इंडिकेटर हम यहाँ यूज कर रहे हैं फिनोप्थिलिन रिएजेंट। फिनोप्थिलिन रिएजेंट जब हम एसिड में ऐड करते हैं तो वो कलरलेस सोल्यूशन प्रोवाइड करता है, लेकिन जैसे ही वो बेसिक सोल्यूशन में जाता है वो हमें पिंक कलर प्रोवाइड करता है। तो यहाँ जब हमारे पास टाइट्रेशन हम परफॉर्म करेंगे, हम क्या करेंगे, drop by drop NaOH H2SO4 में ऐड करेंगे, यानी ड्रॉप बाय ड्रॉप हम बेस एसिड के अंदर ऐड करेंगे। जब हम यहाँ पर ड्रॉप बाय ड्रॉप एडिशन करेंगे तो यहाँ पर न्यूट्रलाइजेशन परफॉर्म हो रही होगी। न्यूट्रलाइजेशन में क्या हो रहा होगा कि आपका जो बेस है वो एसिड को न्यूट्रलाइज कर रहा होगा। अब जैसे जैसे एसिड न्यूट्रलाइज होता जाएगा, एक पॉइंट ऐसा आएगा जहां पर एसिड कंप्लीटली न्यूट्रलाइज हो जाएगा, और उस पॉइंट के बाद जो भी एक भी ड्रॉप अगर बेस की यहाँ फ्लास्क के अंदर ऐड हो रही है तो वो कलर प्रोवाइड करेगी सोल्यूशन को, यानी आपको एक पिंक कलर ऑब्टेन होगा। और वहीं पर हमारे पास हमारे एक्सपेरिमेंट का, हमारी टाइट्रेशन का एंड पॉइंट आएगा। अब यहाँ पर हमने ये टाइट्रेशन परफॉर्म क्यों करी है? जब आप इस टाइट्रेशन को परफॉर्म कर रहे होगे तो नीचे फ्लास्क में आपने कंसिडर करा है रेजिडुअल एसिड और ऊपर आपने बेस कंसिडर करा है। अब बेस में जो भी आपको चेंज इन वॉल्यूम ऑब्जर्व हुआ है वो है आपकी बेस का यूज्ड वॉल्यूम, या जिससे आप फाइंड आउट करोगे gram equivalents of NaOH used.
तो आपको उस टाइट्रेशन से NaOH की वॉल्यूम पता लग जाएगी, नॉर्मेलिटी आपको पता ही है कितनी वॉल्यूम यूज हुई है, तो वहां से आप gram equivalents of NaOH find out कर लोगे। उसके बाद अब ये जो आपके ग्राम इक्विवेलेंट्स NaOH की आए हैं टाइट्रेट करने के लिए, जितने अमाउंट NaOH की यूज हुई होगी टाइट्रेट करने के लिए, उतना ही तो अमाउंट एसिड न्यूट्रलाइज हुआ होगा NaOH की हेल्प से। तो जो आपका अमाउंट एसिड न्यूट्रलाइज हुआ था वो एसिड तो हमने वो कंसिडर करा था ना जो इस फ्लास्क में एसिड बच गया था, तो उसका मतलब है कि रेसिडुअल एसिड आपका कितना होगा, जितना आपका NaOH use हुआ है। तो इस वजह से gram equivalents of NaOH, gram equivalents of residual acids equal है, that is equal to Y. So अगर मुझे यहाँ से अब ये फाइंड आउट करना हो कि कितना एसिड न्यूट्रलाइज हुआ था, इनिशियल आपके पास इतना था, ये आपका बच गया, तो न्यूट्रलाइज कितना हुआ x माइनस वाई, और न्यूट्रलाइज करा किसने था, अमोनिया ने न्यूट्रलाइज किया था। So gram equivalents of acid neutralised by ammonia is x minus y. अब अगर अमोनिया ने इतना एसिड न्यूट्रलाइज करा था तो उतना ही तो अमाउंट अमोनिया भी यूज हुआ होगा, क्योंकि अगर एक मोल अमोनिया तो वो एक मोल एसिड को न्यूट्रलाइज कर रहा है। तो यहाँ पर जितना ग्राम इक्विवेलेंट अमोनिया का है उतना ही ग्राम इक्विवेलेंट्स आपके H2SO4 के एसिड के न्यूट्रलाइज हुए होंगे। तो gram equivalents of ammonia is x minus y.
अब यहाँ से आपको ग्राम इक्विवेलेंट्स ऑफ अमोनिया पता लग गया और हमें पता है कि अमोनिया के 1 ग्राम इक्विवेलेंट में हमारे पास 14 ग्राम नाइट्रोजन प्रेजेंट होती है, क्योंकि इसके अंदर एक ही नाइट्रोजन का एटम है। तो हमें फाइंड आउट करना है x minus y gram equivalents के लिए, तो उसमें कितना नाइट्रो-, नाइट्रोजन होगा, 14 into x minus y grams. यहाँ से आप percentage of nitrogen find out कर सकते हो। परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन तो ऑर्गेनिक कंपाउंड में आएगी आपके पास 14 into x minus y by W, which is the gram of nitrogen by molecular weight in molecular weight, sorry, weight of organic compound into 100। तो यहाँ से आप percentage of nitrogen find out कर सकते हो। So this was your Kjeldahl's method. So nitrogen को आप एस्टिमेट करने के लिए dumas method और kjeldahl's method use कर सकते हो, लेकिन kjeldahl's method की एक अपनी लिमिटेशन है। अब वो लिमिटेशन क्या है? kjeldahl's method आप उन नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स के लिए यूज़ नहीं कर सकते जिन कंपाउंड्स में आपके पास नाइट्रोजन नाइट्रो की फॉर्म में प्रेजेंट है या फिर एजो ग्रुप्स। एजो ग्रुप्स का मतलब क्या होता है कि हमारे पास इस तरीके से नाइट्रोजन प्रेजेंट है वहाँ पर, या फिर वो एरोमेटिक रिंग में प्रेजेंट है। एरोमेटिक रिंग का प्रेजेंस मतलब जैसे कि आपके पास अगर इस तरीके से नाइट्रोजन प्रेजेंट है किसी कंपाउंड के अंदर, तो आप एस इन कंपाउंड्स के जो नाइट्रोजन है उन्हें एस्टिमेट नहीं कर सकते हो यूजिंग द kjeldahl's method, क्योंकि इन कंपाउंड्स के अंदर जो हमारे पास रिक्वायरमेंट है kjeldahl's method में कि हमें अमोनियम सल्फेट की फॉर्मेशन देखनी है, वो फॉर्मेशन होती ही नहीं है इन कंपाउंड्स के अंदर। इस वजह से इन कंपाउंड्स के लिए आप dumas method कंसिडर करते हो। So this was the estimation for nitrogen. Now let's move on to halogens. Halogens की एस्टिमेशन के लिए आप यूज़ करोगे carius method. अब carius method के अंदर क्या होता है, पहले तो आपको वही अपनी Quantitative Analysis को ही यूज़ करना है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड को हमने एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट करा, फिर उसके अंदर हमने फर्दर A G N O three add करा। यहाँ पर आपके पास आएगा ए जी एन ओ थ्री, आपने उसके अंदर फर्दर A G N O three add करा, जिसके साथ रिएक्ट करने के बाद आपके A G C L, A G B R, A G I जो भी आपका हेलोजन है, ए जी एक्स हेलोजन प्रेसिपिटेट करेगा। ये हम ऑलरेडी Quantitative Analysis में देख चुके हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, जो भी आपका ये प्रेसिपिटेट बनेगा उसे आप फिल्टर करोगे, वॉश करोगे, अच्छे से ड्राई करोगे और फिर उसको वेट करोगे। जब आप उसका वे कर, वेट करोगे तो उसका आप वेट आप नोट करोगे, दैट इज वेट ऑफ जो भी आपका ए जी एक्स फॉर्म हुआ है। अब जो भी आपका ए जी एक्स फॉर्म हुआ है, ए जी सी एल हुआ है, ए जी बी आर हुआ है या ए जी आई हुआ है, इन तीनों से ही आप उसके परसेंटेज ऑफ हेलोजन को फाइंड आउट करोगे। कैसे फाइंड आउट करोगे देखो, अगर आपका ए जी सी एल फॉर्म होता है तो ए जी सी एल का मॉलिक्यूलर वेट होता है 143.5 ग्राम्स, जिसमें 108 होता है सिल्वर का मॉलिक्यूलर वेट और 35.5 होता है क्लोरीन का। तो अगर आपको percentage of chlorine find out करना है किसी भी कंपाउंड के अंदर तो आप कैसे फाइंड आउट करोगे? बिल्कुल वैसे ही जैसे हम हाइड्रोजन और कार्बन फाइंड आउट कर रहे थे कि जब हमारे पास ए जी सी एल है और सी एल हम कंसिडर कर रहे हैं, 143.5 ग्राम्स में हमारे पास है 35.5 ग्राम क्लोरीन। अगर हम इसका 1 ग्राम कंसिडर करते हैं तो हमारे पास आता है 35.5 बाय 143.5 ग्राम्स। और अभी हमारे पास कुछ वेट है, वेट ऑफ AgCl, तो उसके लिए हमारे पास कितना अमाउंट होगा इसका, 35.5 divided by 143.5 multiply weight of AgCl। तो बस यहाँ पर ये देखो आपका 35.5 by 143.5 into weight of AgCl, ये आपका है amount of chlorine divided by total weight of organic compound which is W into 100। आप इस तरीके से percentage of chlorine find out कर सकते हो। सिमिलरली आप परसेंटेज ऑफ ब्रोमीन भी फाइंड आउट कर सकते हो और आयोडीन भी फाइंड आउट कर सकते हो। ब्रोमीन के लिए आपको यहाँ पर ब्रोमीन का वेट और AgBr का वेट कंसिडर करना है, और आयोडीन के लिए आप यहाँ पर आयोडीन का वेट और AgI का वेट कंसिडर करोगे। तो यहाँ पर आपके पास ब्रोमीन के लिए 80 by 108 plus 80 multiply weight of AgBr by weight of organic compound into 100। Similarly AgI के केस में आपको weight of AgI by organic compound into 100 use करना है। सो, इस तरीके से आपके पास जो भी हेलोजन प्रेजेंट है क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन में से ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर, उसे आप डिटेक्ट कर सकते हो। So this was your detection of halogens. Now let's move on to sulphur. Sulphur के लिए भी आप carius method use करोगे। देखो carius method को यूज़ करते हो आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि जो आपका इसमें एपरेटस होता है ना वो इस तरीके से होता है। ये आपकी जो कैरियस ट्यूब होती है ना, इस ट्यूब के अंदर आप डायरेक्ट अपना मिक्सचर नहीं डालते, इस ट्यूब के अंदर आप एक ट्यूब डालते हो, जिस ट्यूब के अंदर आप यहाँ पर ये आपकी ये अंदर वाली ट्यूब बोली जाती है कैरियस ट्यूब। इस ट्यूब में आप अपना ऑर्गेनिक कंपाउंड डालते हो और बाहर आप इसके अंदर जो भी सोल्यूशन आपको डालना होता है वो ऐड करते हो, फिर आप उसका स्टडी करते हो, उसकी एस्टिमेशन करते हो। तो ये तो हो गया इसका एपरेटस। अब हमें तो एपरेटस अभी है, कुछ यूज़ करना नहीं है, हमें तो सिर्फ थ्योरेटिकल नॉलेज गेन करनी है, क्योंकि ये सारे एक्सपेरिमेंट्स आपके हायर क्लासेस में आते हैं। तो सबसे पहले आपके पास है Carius method for sulphur. Carius method of sulphur के लिए हम कैसे यूज़ करेंगे, यहाँ पर भी हम HNO3 use करेंगे। जो HNO3 organic compound में जो भी सल्फर होगा उसे SO3 में कन्वर्ट कर देगा। अब ये कन्वर्जन कैसे होती है, HNO3 जब हीट करते हैं, क्योंकि यहाँ से आपके पास हीट भी तो करी जा रही है सिस्टम में, तो जब आप हीट करते हो HNO3 को तो वो नेसेंट ऑक्सीजन रिलीज करता है, जो नेसेंट ऑक्सीजन सल्फर के साथ रिएक्ट करके उसे SO3 में कन्वर्ट करता है। अब ये SO3 further water के साथ रिएक्ट होकर H2SO4 की फॉर्मेशन करता है, जो फर्दर बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट होकर बेरियम सल्फेट की फॉर्मेशन करता है। अब ये बेरियम सल्फेट प्रेसिपिटेट होता है इस रिएक्शन के अंदर, जिस प्रेसिपिटेट को आप फिल्टर करते हो, वॉश करते हो, ड्राई करते हो और फिर वेट करते हो। और फिर से आप जैसे हेलोजन्स का आपने परसेंटेज फाइंड आउट करा था, यहाँ पर आप सल्फर का फाइंड आउट करते हो, जिसके लिए आपको molecular weight of barium sulphate की रिक्वायरमेंट होगी which is 233 grams. So percentage of sulphur is 32 by 233, क्योंकि सल्फर एटम का वेट होता है 32 into weight of barium sulphate, जो यहाँ से आप फाइंड आउट करोगे, divided by weight of organic compound into 100। इस तरीके से आप सल्फर के अमाउंट या परसेंटेज फाइंड आउट कर सकते हो अपने ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर।
So this was your estimation of sulfur. Now let's move on to estimation for phosphorus. Now moving on towards the estimation of phosphorus, आप फॉस्फोरस को किस तरीके से एस्टिमेट करोगे अपने कंपाउंड में? फॉस्फोरस को एस्टिमेट करने के लिए आपके पास दो मेथड हैं। अब दो मेथड क्या है, देखो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, जो भी आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें फॉस्फोरस है उसको आप एच एन ओ थ्री के साथ हीट करोगे। जैसे ही आप इसे एच एन ओ थ्री के साथ हीट करोगे आपके पास पी टू ओ फाइव की प्रोडक्शन होगी, जिसे आप फर्दर वाटर के साथ ट्रीट करने पर आपके पास H three O four P O four acid आपको ऑब्टेन होगा। अब इस एसिड को ही आप दो तरीके से यहाँ पर एस्टिमेशन के लिए यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर मैग्नीशियम क्लोराइड और अमोनियम क्लोराइड के साथ रिएक्शन करनी है, हीट करना है और आपके पास यहाँ पर मैग्नीशियम अमोनियम फॉस्फेट प्रोड्यूस होगा, जिसे आप फर्दर जब हीट करोगे, क्योंकि रिएक्शन में तो कॉन्टिन्यूस हीटिंग हो रही है, तो जब ये फर्दर हीट होगा तो आपके पास M G two P two O seven produce होगा, जो कि आपका प्रेसिपिटेट आउट होगा रिएक्शन के अंदर। और हमें पता है कि जब भी हमें कोई प्रेसिपिटेट मिलता है हम उसे फिल्टर करते हैं, फिर वॉश करते हैं, फिर ड्राई करते हैं और फिर उसका वेट लेते हैं। और वेट लेने के बाद हम उसे यूज़ करते हैं अपनी परसेंटेज ऑफ एलिमेंट को फाइंड आउट करने के लिए। तो ये तो हो गया हमारा फर्स्ट मेथड। अब सेकेंड मेथड में क्या होगा, सेकेंड मेथड वही आपने जो क्वालिटी, क्वालिटी डिटेक्ट करी थी ना कि डिटेक्शन ऑफ एलिमेंट फॉस्फोरस आपने डिटेक्ट किया था, तब उसके अंदर आपने यूज़ करा था अमोनियम मोलिब्डेट, यहाँ पर भी आप वही यूज़ करोगे। तो यहाँ पर क्या होगा, ये जो H three P O four U आपका प्रोड्यूस हुआ था इसको आप अमोनियम मोलिब्डेट के साथ रिएक्ट करवाओगे एच एन ओ थ्री की प्रेजेंस में, तो आपके पास यहाँ पर अमोनियम फॉस्फोमोलिब्डेट प्रोड्यूस होगा, जो कि फिल्टर आउट होगा रिएक्शन के अंदर। और यहाँ फिर से अगर हमें यहाँ प्रेसिपिटेट मिल रहे हैं तो प्रेसिपिटेट्स को हम पहले फिल्टर करेंगे, फिर हम उन्हें वॉश करेंगे, फिर हम उन्हें ड्राई करेंगे और फिर उसका वेट लेंगे। तो यहाँ आप कंसिडर करो कि जब हमने यहाँ पर M G two P two O seven का वेट लिया तो उसका वेट आया था हमारे पास एम वन ग्राम्स और इसका वेट आया हमारे पास एम टू ग्राम्स। अब इन्हीं दोनों वेट्स को यूज करके आप percentage of phosphorus find out करोगे। सो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, सबसे पहले हम अपने फर्स्ट पार्ट की कैलकुलेशन करते हैं। अब जो हमारे पास फर्स्ट पार्ट था, फर्स्ट मेथड था, इसके अंदर क्या हो रहा है, आपके पास M G two P two O seven produce हो रहा है, यानी कि एक कंपाउंड के अंदर आपके पास दो फॉस्फोरस एटम्स हैं। एक फॉस्फोरस एटम का वेट है आपके पास थर्टी वन ग्राम्स, तो दो फॉस्फोरस एटम्स का वेट होगा 62 ग्राम्स। तो यहाँ पर हमारे पास जो M G two P two O seven है इसका मॉलिक्यूलर वेट है 222 ग्राम्स। सो जो हमारे पास 222 grams of M G two P two O seven है उससे आपके पास 62 ग्राम्स ऑफ फॉस्फोरस प्रोड्यूस हो रहा है, क्योंकि वहां पर आपके पास 62 ग्राम्स ऑफ फॉस्फोरस है। और हमने देखा था कि अगर हम इसका वेट एम वन फाइंड आउट करते हैं तो एम वन ग्राम्स में कितना होगा, 62 डिवाइडेड बाय 222 इंटू एम वन। यहाँ से आपके पास फॉस्फोरस का वेट आएगा। बस इसी वेट को आपको यूज करना है इसकी परसेंटेज को फाइंड आउट करने के लिए। जो आप कैसे फाइंड आउट करोगे, percentage of phosphorus is equals to 62 by 222 into M, which is this molecular weight, यहाँ पर M one divided by Weight of organic compound into hundred. इस तरीके से आप फास्फोरस का परसेंटेज फाइंड आउट कर सकते हो किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर। ये तो हो गया हमारे पास फर्स्ट केस के हिसाब से। अब हमें सेकेंड केस के अकॉर्डिंग भी देखना है। सेकेंड केस के अकॉर्डिंग क्या होगा, यहाँ पर हमारे पास है अब अमोनियम फॉस्फोमोलिब्डेट। अब यहाँ पे क्या हो रहा है आपके पास, जब आप इसका मॉलिक्यूलर वेट देखते हो that comes out to be 1877 grams और एक कंपाउंड के अंदर सिर्फ एक एटम फास्फोरस है, तो इसका मतलब है कि हमारे पास यहाँ 62 की जगह, जैसे हमने यहाँ 62 के लिए फाइंड आउट करा था, यहाँ 31 के लिए फाइंड आउट करेंगे, तो मास ऑफ फास्फोरस आएगा आपके पास 31 by 1877 into M two, which is the molecular, which is the weight for this precipitate. अब हमारे पास हम इस प्रेसिपिटेट के वेट को यूज़ करेंगे, फास्फोरस के वेट को यूज़ करेंगे और वहाँ से percentage of phosphorus find out करेंगे। ये है आपके पास percentage of phosphorus in organic compound. So इस तरीके से आप फास्फोरस को एस्टिमेट कर सकते हो। So this was your estimation for phosphorus. Now let's move on towards the another atom which is oxygen. यानी अब हमें एस्टिमेशन ऑफ ऑक्सीजन को स्टडी करना है। जब भी आप एस्टिमेशन ऑफ ऑक्सीजन की बात करोगे तो वहाँ आपको ध्यान रखना है कि यूजुअली तो हम ऑक्सीजन की परसेंटेज कॉम्पोजिशन बाकी सारे एलिमेंट्स को 100 में से सब्ट्रैक्ट करके फाइंड आउट कर लेते हैं कि अगर हमारे पास कंपाउंड के अंदर कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, उसमें से कार्बन और हाइड्रोजन की परसेंटेज हमने फाइंड आउट कर ली तो उनको ऐड करके 100 में से माइनस कर दो, ऑक्सीजन की आ जाएगी। पर अगर आपके पास क्वेश्चन आ जाए how will you estimate oxygen, तो उसको आंसर करने के लिए आपको ऑक्सीजन की एस्टिमेशन भी आनी चाहिए। तो यहाँ पर हम ऑक्सीजन की एस्टिमेशन स्टडी करेंगे। ऑक्सीजन के एस्टिमेशन के टाइम पर क्या होता है, आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड को हीट करना होता है। अब हीट करते हुए आपको ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पर नाइट्रोजन गैस भी पास करनी है। जैसे ही आप हीट करोगे यहाँ पर ऑर्गेनिक कंपाउंड को, तो आपके पास ऑक्सीजन के साथ साथ बहुत सारी अदर गैसेस भी प्रोड्यूस होंगी। लेकिन आप यहाँ पर सिर्फ ऑक्सीजन को कंसिडर करोगे कि हमें तो मेन रोल ऑक्सीजन का ही देखना है। तो जब ये oxygen further red hot coke के साथ पास होगी, रिएक्ट करेगी, रेड हॉट कोक क्या होता है, carbon at a very high temperature. तो यहाँ पर क्या होगा आपके पास, जब ये कार्बन के साथ रिएक्शन शो करेगी ऑक्सीजन, तो आपके पास कार्बन मोनोक्साइड की फॉर्मेशन होगी, जो फर्दर जब आई टू ओ फाइव के साथ रिएक्ट करेगा तो C O two plus iodine molecule की फॉर्मेशन होगी। अब यहाँ पर क्या हो रहा है आपके पास, इन रिएक्शंस को यूज करके आपको ऑक्सीजन को एस्टिमेट करना है। तो अगर आपको इन रिएक्शंस को यूज़ करना है तो इनको यूज़ करने के लिए आपको इन्हें थोड़ा सा इक्वल करना पड़ेगा, तभी तो आप दो रिएक्शंस को एक साथ यूज़ कर पाओगे। जैसे हमने Thermodynamics में हेस लॉ स्टडी करा था, अगर हमें डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स स्टडी करने होते हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उन मल्टीपल स्टेप्स को इक्वेट करते हैं। तो यहाँ पर भी हमें इन दो रिएक्शंस को इक्वेट करना है, जिसको हम कैसे करेंगे, कार्बन मोनोक्साइड के मॉलिक्यूल्स को इक्वल करके। फर्स्ट रिएक्शन में आपके पास 2 moles of carbon monoxide आ रहे हैं और सेकंड रिएक्शन में आपके पास 5 moles of carbon monoxide use हो रहे हैं। तो जब आप इन दोनों को इक्वल कर दोगे आपकी रिएक्शन इक्वेट हो जाएगी। सो, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 5 से और इसको 2 से, और ये कैसे करते हैं हम ऑलरेडी हेस लॉ में स्टडी कर चुके हैं। बस कुछ नहीं, आपको ये इक्वल करना है। 5 2 से यहाँ भी 10 मॉलिक्यूल्स हो जाएंगे, यहाँ पर भी 10 मॉलिक्यूल्स हो जाएंगे। तो इससे हमारे पास क्या होगा, हम ये बोल सकते हैं कि अब जो हमारे पास इधर अगर हम देखेंगे तो ओवरऑल यहाँ से हमारे पास 5 मोल्स ऑफ O2 use हो रहे हैं, जो आपका क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, 10 मोल्स ऑफ CO2, क्योंकि हम कार्बन डाइऑक्साइड को ही यूज करेंगे एस्टिमेशन के लिए। सो, यहाँ पर अगर हम 1 मोल्स कंसिडर करें, क्योंकि 5 मोल से तो ऑब्वियस सी बात है हम कैलकुलेशन परफॉर्म करेंगे नहीं, हम तो सिर्फ 1 मोल को यूज करेंगे। सो, अगर हम इसके 1 मोल की बात करते हैं तो 1 mole of O2 produces 2 moles of CO2, क्योंकि यहाँ पर आपके पास कैसे आएगा वो 10 by 5 which is equals to 2। तो यहाँ पर हमारे पास 1 मोल ऑफ ऑक्सीजन से आपके 2 moles of carbon dioxide produce हो रहे हैं। सो, इसको अगर हम थ्योरेटिकली इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास ऑक्सीजन की एस्टिमेशन हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पर आपके पास है 1 mole of oxygen which can produce 2 moles of CO2। तो इसका मतलब है कि अगर हम 32 ग्राम्स ऑफ ऑक्सीजन को कंसिडर करते हैं तो वो 88 ग्राम्स ऑफ CO2 produce करता है, क्योंकि एक मोल ऑफ CO2 का वेट होता है 44, तो 2 मोल्स का होगा 88। अब यहाँ पर हमें मास ऑफ CO2 जो इस रिएक्शन से प्रोड्यूस हुआ है that comes out to be x grams. तो हमें इस x ग्राम को यूज करना है ऑक्सीजन की एस्टिमेशन में। हम कैसे यूज करेंगे, हमें पता होना चाहिए कि कितने अमाउंट ऑफ CO2 के लिए कितना अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन यूज हुआ है। So 88 grams of CO2 is obtained from 32 grams of oxygen, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अगर मुझे मेरे पास एस एक्स ग्राम आया है CO2, तो कितने ग्राम ऑक्सीजन यूज हुआ है, 32 by 88 into x, और ये आपका है amount of oxygen. So percentage of oxygen अगर आपको फाइंड आउट करना हो तो कैसे फाइंड आउट करोगे, amount of oxygen divided by weight of organic compound into 100 which is 32 by 88 into x by W into 100। इस तरीके से आप ऑक्सीजन की परसेंटेज किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में फाइंड आउट कर सकते हो। सो, ये थी हमारे पास हमारे सारे एलिमेंट्स की एस्टिमेशन। अब वन बाय वन इन सारे एलिमेंट्स की एस्टिमेशंस को यूज करके हम इनके कुछ क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करके देखते हैं कि अगर हमारे पास कोई न्यूमेरिकल आ जाए तो वो हम अटेम्प्ट कैसे करेंगे, और कुछ प्रॉब्लम्स आपके ncert में गिवन है हम उन्हें अटेम्प्ट करेंगे। So let's begin with problem number 1। So सबसे पहले आपको गिवन है problem number 8.20। So let's see उस प्रॉब्लम में क्या पूछा है। प्रॉब्लम नंबर 8.20 में क्या पूछा है, on complete combustion of 0.246 gram of organic compound. ये आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेट गिवन है, इतने gram of carbon dioxide is produced and this gram of water is produced. अब आपके पास यहाँ पर CO2 और वाटर का वेट भी गिवन है जो प्रोड्यूस हुआ है। Determine the percentage composition of carbon and hydrogen in compound. आपको कार्बन और हाइड्रोजन की परसेंटेज कॉम्पोजिशन फाइंड आउट करनी है। सो, यहाँ पर हमारे पास फर्स्ट एस्टिमेशन यूज करेंगे हम, जहाँ पर हमने कार्बन और हाइड्रोजन की परसेंटेज फाइंड आउट करी थी, और किसको यूज करके फाइंड आउट करी थी, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को यूज करके। कैसे यूज करा था, हमारे पास फॉर्मूला था ना, percentage of hydrogen in organic compound, weight of hydrogen by weight of organic compound into 100। और ये वेट ऑफ हाइड्रोजन हम कैसे फाइंड आउट कर रहे थे, जो भी हमारे पास वेट आया था हाई ऑक्सी वाटर का उसको यूज करके, जैसे कैसे कि two by eighteen into x which is the weight of hydrogen water molecules. तो यहाँ पर आपके पास वाटर मॉलिक्यूल का वेट आपको गिवन है 0.104, 1014 ग्राम्स। तो यहाँ पर अगर आपको Weight of hydrogen find out करना होगा, that is two by eighteen into x. हम देख चुके हैं एक्स आपके पास यहाँ पर zero point one zero one four grams है, तो ये आएगा आपके पास two by eighteen into zero point one zero one four. इसको आपको यूज करना है percentage of hydrogen find out करने के लिए। सो परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन आप कैसे फाइंड आउट करोगे? Two by eighteen into zero point one zero one four divided by weight of organic compound which is zero point two four six into hundred. इसको सॉल्व करोगे और आपके पास परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन आ जाएगी। अब इसको आप सॉल्व करोगे तो आपके पास परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन कितनी आएगी? 4.58%। अब इसी तरीके से हम कार्बन की परसेंटेज भी फाइंड आउट करेंगे। सो यहाँ पर सबसे पहले हमें फाइंड आउट करना है वेट ऑफ कार्बन, और वेट ऑफ कार्बन आप कैसे फाइंड आउट करोगे? आपने पहले देखा था कि twelve by forty four into weight of C O two, जो भी आपका रिएक्शन में प्रोड्यूस होगा, क्योंकि वाई आपका क्या है, amount of C O two produced. So यहाँ पर आपके पास amount of C O two produce कितना आ रहा है, 0.198। सो यहाँ आपके पास होगा twelve by forty four into zero point one nine eight. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास वेट ऑफ कार्बन आ जाएगा। फिर आपको फाइंड आउट करना है percentage of carbon, that comes out to be twelve by forty four into zero point one nine eight divided by weight of organic compound that is point two four six into hundred. इसको सॉल्व करने से आपके पास आ जाएगा percentage of carbon 21.95%. So this is your percentage of carbon and this is percentage of hydrogen in the compound. So this was your problem number 8.20. Now let's move on to problem number 8.21. Problem number 8.21 में क्या पूछा है? In Dumas method for estimation of nitrogen 0.3 grams of organic compound. अब आपके पास organic compound का वेट कितना है? 0.3 ग्राम। 50 ml of nitrogen is collected, यानी यहाँ पर आपको वॉल्यूम ऑफ नाइट्रोजन गिवन है एट 300 केल्विन टेम्परेचर, टेम्परेचर भी गिवन है आपको, और 715 mm प्रेशर भी गिवन है। हमने dumas method में देखा था ना कि हमें प्रेशर की भी रिक्वायरमेंट होती है। Calculate the percentage composition of nitrogen if the aqueous tension given is 15 mm, यानी यहाँ पर आपको सब कुछ गिवन है। देखो जब हमने dumas method स्टडी करा था तो dumas method के अंदर हमें प्रेशर फाइंड आउट करना था, टेम्परेचर और वॉल्यूम चाहिए थी, जिसको यूज करके हम यहाँ पर weight of nitrogen find out करते हैं। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा, weight of nitrogen find out करना पड़ेगा। उसके लिए हमारे पास जो नाइट्रोजन का प्रेशर क्रिएट हो रहा है वो फाइंड आउट करना पड़ेगा, क्योंकि अभी आपके पास क्वेश्चन में क्या गिवन है, प्रेशर जो आपका सिस्टम का है और एक्वस टेंशन, इन दोनों को यूज करके आप pressure of nitrogen find out करोगे। That is the actual pressure of system जो नाइट्रोजन अप्लाई करेगा। तो वो आप कैसे फाइंड आउट करोगे, P माइनस एक्वस टेंशन, और P आपका जो प्रेशर ऑलरेडी प्रेजेंट है। सो, यहाँ से आप अगर pressure of nitrogen find out करोगे that comes out to be 715 minus 15 that is 700 मिलीमीटर। तो ये है आपके पास एम एम ऑफ एच जी। तो ये है आपके पास प्रेशर ऑफ नाइट्रोजन। टेम्परेचर आपको गिवन है दैट इज 300 केल्विन, फिर वॉल्यूम भी आपको गिवन है 50 एम एल। बस PV is equals to NRT equation को यूज करना है और weight of nitrogen find out करना है। अब इस इक्वेशन को जब आप यूज करोगे, अब PV is equals to NRT वाली इक्वेशन को यूज करते हुए आपको ध्यान में रखना है यूनिट्स का। यूनिट्स का कैसे ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो आप R यूज करते हो दैट इज 0.0821, ये आपके किस यूनिट में होता है? ये होता है आपके पास लीटर एटमॉस्फेयर पर केल्विन पर मोल। अब यहाँ पर आपके पास ये लीटर एटमॉस्फेयर में है और यहाँ पर आपके पास है M M of H G and M L। तो इसको सबसे पहले आपको एटमॉस्फेयर और लीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जब आप वॉल्यूम को लीटर्स में कन्वर्ट करोगे तो इसको 1000 से डिवाइड करोगे, यानी ten raise to power minus ten minus three से मल्टीप्लाई करोगे, that comes out to be in litres. और इसको आप 760 से डिवाइड करोगे तो आपके पास ये प्रेशर एटमॉस्फेयर में आ जाएगा। सो ये तो आ गई आपकी यूनिट कन्वर्शन। तो अब यहाँ पर ये जो आपने वैल्यूज कन्वर्ट करके फाइंड आउट करी है, इन्हें आप यूज करोगे moles find number of weight of hydrogen nitrogen find out करने के लिए। यहाँ पर आपके पास इक्वेशन बनेगी PV is equals to, moles के लिए आप यूज करोगे weight of nitrogen divided by molecular weight of nitrogen that is 28 into R that is 0.0821 into temperature जो गिवन होगा। बस ये गिवन वैल्यूज आपको यहाँ पर यूज करनी है। Pressure is 700 by 760 multiply 50 divided by 1000 is equals to weight of nitrogen W divided by 28 into 0.0821 multiply 300. जब आप इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपके पास वेट ऑफ नाइट्रोजन आएगा। Weight of nitrogen comes out to be 0.0523। बस इस वेट को यूज करना है आपको परसेंटेज फाइंड आउट करने के लिए। So percentage of nitrogen is equals to 0.0523 divided by weight of organic compound which is 0.3 into 100, और इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास परसेंटेज आ जाएगी that comes out to be 17.46%. So this is your percentage of nitrogen present in organic compound. This was your problem number 8.21. Now let's move on towards the problem number 8.22. Problem number 8.22 में क्या पूछा है हमसे? During estimation of nitrogen present in an organic compound by Kjeldahl's method, the ammonia evolved from 0.5 gram of compound in Kjeldahl's estimation of nitrogen neutralized 10 ml of 1 molar H2SO4. Find out the percentage of nitrogen in compound. अब इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है? सबसे पहले तो आप ये देखो कि एस्टिमेशन हुई है नाइट्रोजन की यूजिंग kjeldahl's method, और kjeldahl's method के अंदर हमें नाइट्रोजन की एस्टिमेशन अमोनिया में कन्वर्ट करने के बाद स्टडी करनी होती है। और यहाँ पर हम जो ऑर्गेनिक कंपाउंड कंसिडर करें दैट इज 0.5 ग्राम्स, यानी ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेट है 0.5 ग्राम। अब kjeldahl's एस्टिमेशन ऑफ नाइट्रोजन पर हम न्यूट्रलाइजेशन देखते हैं, जो अमोनिया न्यूट्रलाइज करता है आपके फ्लास्क के H2SO4
को। और जो आपका न्यूट्रलाइज्ड एसिड है that is 10 M L of 1 molar H two S O four. अब यहाँ पर देखो, आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि यहाँ पर हमने जो ये एसिड कंसिडर करा है दैट इज इन मोलैरिटी, और जब हम kjeldahl's method स्टडी कर रहे थे तब हम नॉर्मेलिटी में सारी चीज़ों की बात कर रहे थे, नॉर्मेलिटी, ग्राम इक्विवेलेंट्स। देखो जब हमने यहाँ पर kjeldahl's method स्टडी करा था तो उस टाइम पर हम नॉर्मेलिटी और यहाँ पर भी नॉर्मेलिटी में ही चीज़ों को एक्सप्लेन कर रहे थे। हमने यहाँ पर जब कैलकुलेशंस इसकी स्टडी करी थी तब हमने ग्राम इक्विवेलेंट्स कंसिडर कर रहे थे। तो यहाँ पर आपको बात, आपकी बात हुई थी नॉर्मेलिटी में, लेकिन आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है? क्वेश्चन में आपको गिवन है मोलैरिटी। सो मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी में क्या रिलेशन है? जब हम नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी का रिलेशन देखते हैं, normality is equals to N factor into molarity. अब एन फैक्टर क्या होता है? एसिड और बेसिस के टाइम पर एन फैक्टर होता है number of H positive ions and O H negative ions released in the water. तो यहाँ पर हमारे पास गिवन है मोलैरिटी, तो हमें मोलैरिटी के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन सॉल्व करना है। बस आपको ध्यान रखना है कि आप जैसे कैलकुलेशंस पहले थ्योरेटिकली स्टडी कर रहे थे उनको, वहां पर आप नॉर्मेलिटी कंसिडर कर रहे थे, अब यहाँ नॉर्मेलिटी की जगह molarity into N factor consider करोगे। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, नाइट्रोजन की परसेंटेज फाइंड आउट करने के लिए नाइट्रोजन अमोनिया भी तो फाइंड आउट करना है कि कितना अमोनिया यूज हुआ है या कितना अमोनिया आपका रिलीज हुआ था। जितना अमोनिया न्यूट्रलाइजेशन में यूज हुआ है वही तो अमोनिया रिलीज हुआ था। तो यहाँ पर हमारे पास हमें क्या देखा था कि जो हमारा gram equivalents of ammonia is equal to gram equivalent of residual acid. ये हमने kjeldahl's method को थ्योरेटिकली स्टडी करा था, उस टाइम पर हमने इसके बारे में स्टडी किया था, जिसमें हमारे पास अभी एट प्रेजेंट आपको मोलैरिटी गिवन है। तो मोलैरिटी आप यहाँ पर कैसे यूज करोगे, molarity into N factor into volume, और ये आपको मोलैरिटी और वॉल्यूम अमोनिया की कंसिडर करनी है, is equal to molarity into N factor into volume. ये आपको कंसिडर करनी है एच टू एस ओ फोर की, यानी ये एसिड की और ये अमोनिया की। अब यहाँ पर हमारे पास kjeldahl's method में, kjeldahl's एस्टिमेशन में हमारे पास जो अमोनिया होता है वो सेम मोलैरिटी का होगा, बस वॉल्यूम में चेंज आता है। विच मीन्स कि अगर हमारे पास H two S O four one molar का है तो अमोनिया भी वन मोलर ही होगा। तो यहाँ पर तो मोलैरिटी मिल गई वन, अमोनिया का एन फैक्टर होता है यहाँ पर वन, तो यहाँ पर अमोनिया का एन फैक्टर आप यूज करोगे वन इंटू वॉल्यूम वी आपको फाइंड आउट करनी है। Molarity one for H two S O four, N factor इसका टू और वॉल्यूम आपको टेन गिवन है। तो यहाँ से जब आप वॉल्यूम फाइंड आउट करोगे that comes out to be twenty M L, which means कि आपके पास जो अमोनिया के ग्राम इक्विवेलेंट्स रेजिडुअल एसिड को, मतलब एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए यूज हुए हैं, दैट इज ट्वेंटी एम एल। अब जब भी हम वेट ऑफ नाइट्रोजन को फाइंड आउट करना होता है हमें, तो हम कैसे फाइंड आउट करते हैं कि हमारे पास जो अमोनिया है उसमें कितना नाइट्रोजन प्रेजेंट है, और यहाँ पर अमोनिया है हमारे पास वन मोलर जिसका ट्वेंटी एम एल यूज हुआ है। और अगर हम वन मोलर मोलैरिटी को डिफाइन करेंगे तो मोलैरिटी क्या होता है, molarity is moles पर यूनिट वॉल्यूम, और जो वॉल्यूम होती है हमारे पास वो होती है लीटर्स में, विच मीन्स कि 1 लीटर ऑफ वॉल्यूम में हम मोल्स कंसिडर करते हैं और 1 litre of volume means 1000 M L, which means कि यहाँ पर आप 1 मोलर और 1000 एम एल सोल्यूशन की बात कर रहे हो। किसकी बात कर रहे हो? ये सोल्यूशन किसका है? अमोनिया का, जिसमें आपके पास कितने अमाउंट ऑफ नाइट्रोजन प्रेजेंट है? 14 ग्राम ऑफ नाइट्रोजन। क्योंकि यहाँ पर आपके पास 1000 एम एल ऑफ सोल्यूशन में 14 ग्राम ऑफ नाइट्रोजन है, आपको फाइंड आउट करनी है 20 एम एल ऑफ सोल्यूशन के लिए। सो 20 एम एल ऑफ सोल्यूशन के लिए आपके पास अमोनिया में नाइट्रोजन कितना प्रेजेंट होगा? 14 by thousand into 20, this gram of nitrogen. बस ये आपको वेट ऑफ नाइट्रोजन मिल गया, वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड आपको गिवन है और 100 से मल्टीप्लाई करके आप उसकी कॉन्सेंट्रेशन परसेंटेज फाइंड आउट कर सकते हो। So percentage of nitrogen is equal to 14 by thousand into 20 divided by weight of organic compound which is 0.5 into 100। जब आप इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे, यहाँ से 0 से ये 0 कैंसिल, दिस इससे ये कैंसिल, इंटू 10, 5 टू ज़ार, और जब आप इसे सॉल्व करोगे that comes out to be 56%, which means percentage of nitrogen in ammonia, या फिर आप कह सकते हो in organic compound found out by the Kjeldahl's method is 56%. So this was your problem number 8.22. Now let's move on to problem number 8.23. Problem number 8.23 में क्या पूछा है? In Carius method of estimation of halogen, यानी यहाँ पर अब हमें हेलोजन्स की एस्टिमेशन करनी है, जिसमें आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेट गिवन है 0.15 gram of organic compound gave 0.12 gram of AgBr, यानी यहाँ से आपको जो हेलोजन ऑब्टेन हो रहा है इट इज ब्रोमीन, जो AgBr की फॉर्म में आप फिल्टर आउट कर रहे हो, और इसका वेट आपको गिवन है 0.12 grams. Find out the percentage of bromine in the compound, आपको ब्रोमीन की परसेंटेज फाइंड आउट करनी है। तो जब हमने इसको थ्योरेटिकली स्टडी करा था उस टाइम हमने कैसे देखा था कि हमें परसेंटेज किस तरीके से फाइंड आउट करनी होती है, आपके ब्रोमीन का molecular weight divided by AgBr का molecular weight into weight of AgBr का जो आपका प्रेसिपिटेट बना है divided by weight of organic compound into 100। और यहाँ पर हमारे पास सब गिवन है, ये आपके पास वेट ऑफ प्रेसिपिटेट है, ये वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड है, और आपको पता है कि ब्रोमीन का मॉलिक्यूलर वेट होता है 80 और AgBr का मॉलिक्यूलर वेट होता है 108 प्लस 80 दैट इज 188 ग्राम्स। तो यहाँ पर हमारे पास ब्रोमीन और AgBr का तो मॉलिक्यूलर वेट है, सो परसेंटेज ऑफ ब्रोमीन आप कैसे फाइंड आउट करोगे? Percentage of bromine comes out to be 80 divided by 188 into weight of AgBr which is precipitated out, that is 0.12 divided by weight of organic compound 0.15 into 100. इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपके पास परसेंटेज ऑफ ब्रोमीन आ जाएगा ऑर्गेनिक कंपाउंड में।
So percentage of bromine on solving the equation comes out to be 34.04%. This was your problem number 8.23. Now let's move on to problem number 8.24. Problem number 8.24 में क्या पूछा है? इन सल्फर एस्टिमेशन। अब यहाँ पर हम सल्फर की एस्टिमेशन कर रहे हैं जिसमें आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेट गिवन है 0.157 grams, give 0.4813 grams of barium sulphate, जो आपका प्रेसिपिटेट होता है ना सोल्यूशन में, वो आपको वेट गिवन है। What is the percentage of sulphur in the compound? आपको सल्फर की परसेंटेज इस कंपाउंड में फाइंड आउट करनी है। तो जब हम थियोरेटिकली सल्फर की एस्टिमेशन को स्टडी कर रहे थे उस टाइम पर हम कैसे परसेंटेज फाइंड आउट करते थे? हमारे पास इक्वेशन थी ना, percentage of sulphur is equals to molecular weight of sulphur divided by molecular weight of barium sulphate into weight of barium sulphate precipitated out divided by weight of organic compound into 100। तो यहाँ पर भी हमें बस इसी इक्वेशन को यूज करना है। जैसे यहाँ पर आप देखोगे तो बेरियम सल्फेट का मॉलिक्यूलर वेट तो हमें पता ही है, दैट इज 233 ग्राम्स, और सल्फर का मॉलिक्यूलर वेट भी पता है आपको 32 ग्राम्स, और वेट ऑफ बेरियम सल्फेट का जो प्रेसिपिटेट्स हैं वो भी आपको गिवन है, ऑर्गेनिक कंपाउंड का वेट भी गिवन है। तो यहाँ से आप percentage of sulphur find out कर सकते हो ऑर्गेनिक कंपाउंड में। Molecular weight of sulfur divided by molecular weight of barium sulfate into weight of organic weight of precipitate, that is four zero point four eight one three divided by weight of organic compound which is 0.157 into 100. On solving this equation you will get percentage of sulfur in organic compound. So percentage of sulfur is 42.1% in organic compound. So this was your problem number 8.24. And with this your first chapter of organic chemistry, that is some basic principles and techniques, is completed. इस चैप्टर में हमने अपनी Organic Chemistry के बारे में एक बेसिक नॉलेज कवर करी, जिसमें हमने सबसे पहले तो Organic Chemistry के बारे में जो हिस्ट्री थी उसके बारे में स्टडी करा। उसके बाद हम कार्बन जो बेसिक यूनिट है हमारे पास ऑर्गेनिक कंपाउंड के लिए उसको स्टडी करा हमने, और फिर हम धीरे धीरे आए स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन पर, जहां पर हमने डिफरेंट तरीके से डिफरेंट फॉर्म्स में एक ऑर्गेनिक कंपाउंड को रिप्रेजेंट करने का तरीका देखा, टू डी में भी और थ्री डी में भी। और फिर हमने क्लासिफिकेशन देखी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की, जिसमें हमने aromatic, non aromatic, benzenoid, acyclic, open cyclic सारे ग्रुप्स को स्टडी करा, फंक्शनल ग्रुप्स को स्टडी करा, और फिर हम आए धीरे धीरे नॉमेनक्लेचर पर, जहां पर हमने तीन टाइप के नॉमेनक्लेचर स्टडी करे, nomenclature of alkanes, nomenclature of functional groups and nomenclature of benzenoid systems. उसके बाद हम मूव ऑन हुए आइसोमेरिज्म की तरफ, जहां पर हमने स्ट्रक्चरल और स्टीरियो आइसोमेरिज्म स्टडी करा और उनके वेरियस टाइप्स को स्टडी करा। And then we move on to the organic reaction mechanisms, जहां पर हमने रिएक्शन मैकेनिज्म के बारे में एक बेसिक नॉलेज कवर करी, उसके वेरियस टाइप्स के बारे में स्टडी करा कि ऑर्गेनिक रिएक्शन मैकेनिज्म्स को स्टडी करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी। हमने बॉन्ड फ्यूजन के बारे में स्टडी करा, सबस्ट्रेट रिएजेंट के बारे में स्टडी करा, इलेक्ट्रॉन मूवमेंट्स के बारे में स्टडी करा, inductive effect, resonance effect, electromeric effect, हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट्स के बारे में स्टडी करा और उसके बाद हम आए प्योरिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड पे, जहाँ पर हमने अलग अलग मेथड से ऑर्गेनिक कंपाउंड को प्योरीफाई करने के मेथड सीखे और उसके बाद फिर हम आए Quantitative Analysis की तरफ, जहाँ पर हमने एक ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर अलग अलग एलिमेंट्स को डिटेक्ट करने की टेक्निक सीखी और उसके अंदर देखा कि हम किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट को यूज़ के, करके ऑर्गेनिक कंपाउंड में बहुत अलग अलग एलिमेंट्स को कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं। और फिर Quantitative Analysis के बाद हम आए Quantitative Analysis पे, जहाँ पर हमने अलग अलग कंपाउंड के अंदर ये देखा कि जो एलिमेंट्स हमने डिटेक्ट करे थे उन एलिमेंट्स की परसेंटेज कॉम्पोजिशन क्या होगी किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर। So this was all about your first chapter of organic chemistry. I hope आपको सब, सब समझ आया होगा। अगर किसी को कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है। Thank you.